आज मैं आपको बताओं कि मैं मुझे मौका मिला यहां हमारे प्रधान मंत्री के घर पे आने का और इनसे बाचीत करने का तो मैं कोई पॉलिटिकल क्वेस्टिन्स नहीं लाया हूँ मुझे जानना है कि as a person, as a human being, एक इनसान के नाते हमारे प्रधान मंत्री हैं, वो कैसे हैं, क्या खाते हैं, क्या बाचीत, मतलब उनकी पूरी दिन में जो सब चीजे होती हैं, मतलब पॉलिटिक को छोड़के, उसके बार में मैं उनसे जानना चाहूँगा, तो सबसे पहले सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ, कि आपने मौका दिया है, आप से बात करने का, एक बहुत अच्छा लगा कि हम 2400 घंटे राजनीती की बातों नहीं उल्जे रहते हैं, तो आपने हलकी फुलकी बाते और अब पॉलिटिकल बाते करने के लिए इच्छा जताई है, मैंने जानता हूँ, दर्शकों को इतनी रोची होगी, लेकिन जरूर मैं खुलकर के बाते बताना पसंद करूंगा। रहती हूँ तो कि आम खाते हैं तो क्या काटके खाते आं या ऐसे गुट्ली के साथ खाते हैं वाश्बिसन मुट्ली के साथ आम घंगे कौछ और होते हैं, तो मैं जाना चाहूँ की आम खाते हैं। एक तो मैं आम खाता भी हूं और आम खाना मुझे बहुत पसंद भी है और गुजरात में आम रस की परंपरा भी है लेकिन जब मैं छोटा था तो बैसे तो गई आम वाम खरीदना वरीदना तो हमारे लिए कोई उस पकार की को लगजरी हमारे फैमिलिय थी नहीं लेकिन कभी अचेटों में चलिजाते थे तो हमारा देश का जो किसान है बड़ा उदार रहता है को खेट में आगण खाता है तो कभी रोकता नहीं है चोड़ी करता है तो रोकता है तो आम के पैढ़ पर जो पकी हुई आम थे वह खाना हम ज्यादा पसंद था यह याने उतारने के करना चाहिए जिकना करना कुछ नहीं समगते थे ऐसा ही अपना कर लेते थे लेकिन बात में जिसे जे बड़े तो कई वराइटियों के विशे में जाने लगे आम रज खाने के आदर लगे लेकिन आम दोरों मुझे कंट्रोल करना पड़ता है अश्या अभी फिल हाल में मुझ कि आप प्रधान मंत्री बनेंगे कभी आपने सोचा था और सोचा भी था तो कौन से साल में कौन सी उमर में आपने सोचा था कि मैं इस देश को चलाना चाहूंगा कभी ऐसा विशाद नहीं है और सामाने लोगों के मन में बात गले नहीं उतरती है शायद जो बन जाते हों सब के जीवन में ऐसा होगा मैं नहीं मानता हूं कि एने कोई एक तिम फैमिली ही उसी प्रकार से बेग्राउंड बाली हो और किसी गमन में इच्छा जगती हो तो बहुत स्वाभा भी खेर पना मेरा जो फैमिली बेग्राउंड है उसमें तो आगर म मेरी मां अडोस-पडोस के लोगों को गुड़ खिला देती है कि चलो बेटे को वहां नोकरिव में गई क्योंकि उससे ज्यादा हमने तो कुछ सोचा नहीं सा गाउं के बार को देखा नहीं सा यह तो यह तो यात्रा चल पड़ी और देश में यह लेता चला गया तो अपने मेरा बैक्ग्राउंड मेरी दुनिया आज की जो राजनीती का तौर करिया उसमें यह सब बैठता ही नहीं जी मुझे भी आफिर हो रहा है कि देश में इतना प्यार कैसे करता है और इतना सारा क्यों मुझे देता रहता है यहां तक मैंने पड़ा है आप सन्यासी बनना चाह आते थे ऐसा कुछ पी यह आपके बाद सही है बच्पन में मेरा एक सबहावता किताबे पढ़ना लाइबरेज चला जाता था तो बड़े-बड़े लोगों के जीवन पढ़ना यह शौक रहता था कभी फोज वाले उनिफॉर्म में निकलते था तो मुझे बढ़ा देखता था कभी बच्चे की तरह खड़े होकर के सल्यूर कर देता था मन करता था इतने में 1962 का गौर हो गया तो हमारी हां से दूर एक महसान स्टेशन है मेरे गाउं से तो वहां स्टेशन पर है सब लोग जो फोज के लोग ट्रेनों में जाते थे उनका बड़ा सब्कार करते थे च मन पर हो गया यह देश के लिए जीने मरने वाला रास्ता है तो कभी उस दिशा में सोचता था इतने में एक बार मैंने कहीं पड़ा कि गुजरात में कोई सैनिक स्कूल है उसमें आप दाखिल हो सकते हैं तो हमने अपनारे उस समय साथ एक रुपया दू रुपिय से उसका स सारा जानकारी अमंगवाते थे अब हमें तो अंग्रेज आती नहीं थी तो हमारे महले में एक स्कूल के प्रिंसिपाल मिस्टर रास विहरी मनियार करकर रहते थे तो मैं उनके पास चला गया मुझे कभी बड़ी वेक्ति से मिलने से कभी संकोची नहीं होता था ऐसे फिर च अब उनका करीब 100 एर उमर में 20 फरकवास हुआ तो मैं सीम बना तो मेरे घर उनको फिर बुलाए मैंने प्रधानमंत्री बना तो नहीं कहां चला जाता था अभी कलकते में अस्पताल में तो दो तीन बार हो आया था मैं तो वो बढ़ा बहुत मुझे प्यार करते थे समझात तो यह सारे नए नए अनुभव होने लगे हमालाई की दुनिया में चल पड़ा बहुत कुछ भटका बहुत की घुमाद निया देखी और यह सब अठारा बीस साल-बाइस साल की उमर में करता रहा मैं लेकिन कुछ कन्फ्यूजन भी था कुछ इरादे भी थे कोई गाइड कि मन में सवाल खुद पादा करता था जब आप खुद धूंता रहता था ऐसे भटकता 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 यहां पोज़े आपकी लाइफ को मैं अभी आपकी बात मैं सुन रहा हूं तो मुझे लगता अगर आप प्रदान मंतरी नियों तो जिस हिसाब से आप बता र हमेशा होता है मेरे साथ भी मैं भी आपको अगर एक किसा सुनाओंगा तो मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है मैं क्या बनने वाला था मैं एक मार्शाल आट का टीचर बनना चाहता था कहां मैं फिल्मों में आगया और फिल्मों में आते आते ही हो बन गया है मैं आप से क्य हमारे प्रधान मंत्री जी को मैं ये जानना चाहता हूँ गुस्सा आता है और मतलब क्योंकि देखे सब को गुस्सा आता है आम शूर आपको भी गुस्सा आता है अगर आता भी है तो उस गुस्से में आप क्या करते हो गुस्सा निकालने के लिए किस पर निकालते हो और कैसे निकालते हो मेरे लिए ये कभी कोई कहexistाή कि मौझे गुणजा नहीं आता है तो बहुत लोग को सर्प्राइज होता है आपको गुणजा नहीं आता है? मैं बताता हूँ सर्प्राइज होता है इसलए ये कहना कि राजी, नाराजी, गुस्सा, मनुश्य के स्वभाव के हिस्से हैं. जिन्दगी उसके बिना हो नहीं. हर प्रकार की चीजे हरके अंदर होती हैं. लेकिन जो मेरा 18-22 साल की जिन्दगी का जो एक बड़ा तुपका था, वहां जो मेरी ट्रेनिंग हुई ऐसी बाते थी, सभाव में इस्वने सब दिया है. अब आपको तय करना है कि जो अच्छी चीज है उसको बल देते हुए कैसे बढ़ना. तो फिर ये चीजे हैं जो नेगेटिविटी नाती है, वो रूपती है. मैं कह सकता हूँ कि मैं इतने लंबे समय तक मुख्य मतली रहा, इतने समय तक प्रधानमत्री रहा हूँ. लेकिन चपराशी से लेकर के प्रिंसिबर सकेर्टरी तक मुझे कभी घुस्सा व्यक्त करने का अफसर नहीं आया है. कभी नहीं आया. लेकि मैं आपको बता हूँ, बाहर जो आपकी छवी है, वो एक बहुत ही स्ट्रिक्ट नीचा दिखा करके, आप मानित करके काम नहीं नहीं करता हूँ. मैं उसको प्रेजित करता हूँ. कभी कोई चीज है, मैं खुद हेल्पिंग हैंड के रुप में खड़ा हो जाता हूँ. मान लीजे, कोई ड्राप लेकर का आया. तो एक तो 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 दुरिगा होता है, बहुत क्या ले आगा हो, दूसरा होता है, वा, ऐसा करे ला, यह अपन करे तो कैसा रहेगा, आपको क्या लगता है, यह करे तो कैसा होगा, तो क्या होता है, मेरी दस मिट पहली इन्वेस्ट हो जाती है, लेकिन वो मुझे समझ पाता है, तो अगली बार जो आता है, तो मुझे मेर समय नहीं जाता है, वो मेरी कलपना के अनुसार चीड लेकर के आ जाता है, तो एक प्रकार से मैं कोई लेकर आता है, तुसमर से शिखता भी हो और शिखाता भी हो, और मैं अपने टीम बनाता चल जाता हो, तो मेरे प्रेसर है, स्ट्रेस है, वो नीचे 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 डिवाइ रोक लेते हैं होता क्या है जी कभी माननों एक मिटिंग में आपने गुसा कर दिया गुसा कर दिया तो मिटिंग का एजन्ड आप अगरे सब छूट जाता है हरे के मन पर वो दो तीन मिनित की समय रहता है वहीं चाया रहता है वह बहुत नुक्षान करता है जो मुझे गुसा आता है तो मैं आपको पता हूँ गुसा एक निकालना बहुत अच्छी बात है मैं चोटा मुखर बड़ी बात मैं आपसे बहुत चोटा हूँ और मैं कहूंगा कि आप गुसे को जो है अंदर ना रखे उसे निकाले जैसे मैं निकालता हूँ क्या करता हूँ एक boxing bag घर पे रखा हुआ है जितना हो सकता है सुबह साड़े चार पाँच बजे मार लेता हूँ और अपना गुसा निकाल लेता हूँ और फिर थक हार के बस या कभी समंदर किनारे चला जाता हूँ और जोर से चीकता हूँ कोई भी नहीं होता है ने इसके लिए कारक्ट रहेगा है मन की स्थित्य के लिए इतना होता है चहरे पर बाड़ी पर गुसान और शब्दों में वक्त होना दूसरा होता है आपके इमोशन को मैं अपने अंदर एक चीज डेवलप की थे ऐसी कोई घटना है जो मुझे पसंद नहीं आई है और मेरा मन करता है कि ऐसा क्यों हुआ कभी होता है ते मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ कभी होता थे मैंने ऐसा क्यों किया मुझे ऐसा नहीं करना चीज और कभी इगो बीच में आता है, तो मैं वेक्त भी नहीं करता हूं, यह मनुष्य है, मैं क्या करता था? अकेला कागज लेकर के बैठता था, उस सारी घटला का वर्णन लिखता था, कैसे हुआ, क्या हुआ, मैंने क्या किया, क्यों किया, खुदी, और उसमें जश्टिभाय करने की पूरी कथा दुबारा लिखता था, तीन पेज, चार पेज, पाँच पेज, उस में उस सारी घटना क्रम को डालके पूरे पेपर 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 देता था, इससे क्या होता था कि वो चीजे मेरी जो इमोसन्स है, उस कागज के अंदर आकर करके फिर जल जाती थी, तो मैं एक प्रकार से फिर उस प्रक्रिया के दर्म्यान, जो पहले मुझे सच लगता था, मैं सच हो, दो तीन बाल लिखते के बार मुझे लगता है, नहीं यह गलत है, मैं सच नहीं था, मैं यह गलत था, यह मैं आइडेंटिफाय कर लेता हूं उस पर से, तो मतलब यह आपक आपके साथ रहता हूं, आपका मन करता है, सर, आपकी मा, आपके भाई, आपके सारे जितने भी दरिश्टियार हैं, आपके साथ घर पे रहें। है पहला है कि अगर मैं पी एम बनकर के घर से निकला होता तो तो स्वाभाविकरित से मेरा मं रहता के विजब अब इसाब वही दय है। मैं जिंद्धिकी की बहुत छोटी आयू मैं सबको छोड़ चुका हूं। मैं बहुत छोटी आभी मैं छोड़ दिया, छोड़ दिया उसके कराण वो जिंदगी ऐसी थी जो टोटली डिटेच बन गई और इसलिए जिसको कहें लगाओ, मोह, माया मेरी जो जिंदगी में जो घर छोड़ करके निकल गया था, जो ट्रेनिंग हुई, वो उस प्रकार के हुई, और उसके कारण एक अवस्ता के बाद छोड़ना है तो मुश्किल जाता है, उस समय जब छोड़ा तब तकलिफ होई होगी, लेकि अब जिंदगी वो बन गई, लेक पर फिर भी, जैसे मेरी मा मुझे कहता है, तो मेरे पेसे क्यों समय खराब करते हो, और मैं यहां क्या करूगी तुम्हार साथ रहेंके, मैं अपना चली जाते हूँ, मैं अपने पुराने गाउं के जो लोग है, को विया मिलने आते तो बाते होती है, अपनी बाते होती है, तुम्हार साथ में क्या बात करूँ, तो उस्वाब आउगी है कि इसे का मन मेरे साथ नहीं लगेगा, तीसरा मैं भी समय नहीं देता, जतने दिन मा यहां रही, मैं अपनी फेडियूल में ही लगा रहता था, तो एकाद बार साथ में खाना खालेता था, फिर भी यह भी पे से पहली बार मिला था जब आप वहां सीम थे, तो उस वक्त एक या दो मतलब मैंने आपको एक दो चुटकुले सुनाए थे, और आपने भी मुझे एक चुटकुला सुनाय था, तो मैं यह जानना चाहता हूं कि आपका हुमर अप प्रधान मंतरी बनने के बाद इंटक्त है आप हुमर मेरे मेरे परीवार में मेरी एक विश्यस था है, आपकी चुटक्त है, मतलब मैंने आपके जो साथ में जो काम करते हैं, कई लोगों से ऐसे बात चीत करते हैं, वो बाद यार बड़ा काम करवाते हैं, तो वो जो एक बहुत स्ट्रिक्ट अड्मिस्ट्रेटर, ए ऐसा लगता है, मतलब हाथ में छड़ी होगी उटके, तो अभी भी आपका हुमर एक बात है, यह जो चबी बनाई यह वो सही नहीं है, और कोई यह कहता है, मैं काम करवाता हूं, शायद वो सही रूप में अनालिसिस नहीं कर रहा है, वो यह कहें काम बहुत करना पड़ता ह है, उस पर सचा ही है, लेकिन मैं किसी को दबाव नहीं करता हूं, लेकिन वो जब खुद मुझ को देखते हैं, पहले जैसे आफिस से आम तोर पे प्रदान मंतरी छे साथ पे जी निकल जाते थे, दो पर मैं भी एक दो घंटे वो आफिस में नहीं रहते थे, मैं सुबे से देर रात तक बैरताँ हो तो वो भी देखते हैं, क्ज़न भी ये खुद मेहनत करते हैं, तो उनको लगता है, इस एक प्रकार से टीम का — स्पिरीड बन जाता है एक एक वर कल्चर अब डेवलप करते हैं मेरे आसपास में वर कल्चर डेवलप होता है और वो मैं खुद काम करता रहता हूं उसके कारणा होता है स्ट्रीक ने डिसिप्लीन थोपने से नहीं आती है क्योंकि मैं जिन्दगी मैंने हुमन डिसोर्स डेवलप्मेंट में ही अपनी जिन्दगी खापाई है आप लोगों को जूट बोलके लिगे इंप्रेश भी नहीं कर सकते हो लंबेर से तक वो सब देखते हैं आपको कि बात आप जैसे हैं वैसे रहो और उनसे काम करिए हां मैं काम के समय काम में रहता हूं इसलिए धरूदर की बातें समय खराब ने करता हूं दूसरा मान लीजिए मैं मीटिंग कर रहा हूं और कोई मोबाइल फोन अपना समय बिगाड रहा है तो मैं फिर उनकी दरब जहाँ अच्छा पताई अभी मैं जो विचार कह रहा था क्या हुआ तो उनको लगता है था मोबाइल फोन मैं मैं ट्विटर देख रहा है तो तब से मेरी मिटिंग में समय लोग सब्सक्राइब मुबाइल फोन लें जाना चाहिए मैं किसी से भी मिलता कोई भी वेक्ते आएगा मेरा कभी बीच में फॉन नहीं आता है इस नहीं किसी को एक नियुक्त मैं मैं भी आपसे दो तीन बार मिला हूं आपने मलब इस जख तो यह मैं अब दोर का सवार है मेरे परिवार में हमेशा एक अलपना थी कभी पीता जिरा जी नारा जी हुए हो कभी छोटी मट्यो तो हमेशा मैं पूरे महल को एक आदी मिनिट में हलका कर देता था इमना एक सोफाव था आज भी मुझे करना का मजा आता है शब्दों से खेलना वग तो अब डर लगता है कि कहीं जाकर के इरादा वो नहीं होता है हशी मजा कहावत सब होना चाहिए लेकिन अब दूर्प्योग हो जाता है तो डर लगता है अज ये सोशल मीडिया के वज़े से लोग कोई भी शब्द कोई बी उल्टा सीधा करवा कि परेशानी तीर्पी वाले प्रफिग होता है तो मेरे जो जूनियर अफसर है वैसे वह बेचारे संकोच करते हैं को कि उनके लिए पीम जो एक वारा बना हुए दुनिया में वो तो बड़ा अलग है मैंने वारा रखा नहीं है मैं दोस्ता ना करता हूं तो मैं उनको चुटकुले सुनाता रहता हूं क वेख्यार बहुत फॉर्मल होता है तो कैमरा में देखते हम तो बीडिया में देखते हम तो बहुत पहली की बात है अब तो मैं मुखिमंद्री भी नहीं था कि किसी काम से मैं थाद पार्लामेंट गया था और गुलाम नभी आजाद और मैं बड़े दोस्तान अंदाज में गप्पे मार रहे थे झुलाम नभी से तुम तो गुलाम मेरे अच्छा जवाब दिया है हम तो नहों खड़े थे अधी अवार जो आप लोग सोगते हो आपको हरानी होग में हम लोग जीतने जुड़े हुए हैं, सभी दल के लोग, को शायद भाहर कल्पना नहीं कर सकते हैं, आपको हरानी होगी, बसे मैं यह बोलूगा तो चुना में मेरा नुक्षान भी हो सकता है, लेकिन यह मम्ता दीदिये, साल में आज भी मुझे एक दो कुरते खुद सिलेक अचा, मिठाई भी, बंगला द्रेक्षि प्रजानमंत्री है, सेक अचना जी, तो मेरा दोरा हुआ तो, ऐसे ही, बंगाली मिठाईयों की चर्चा चली, तो आज वो साल में तीन-चार बार, कोई-कोई बंगाली नहीं मिठाई होगी, तो स्पेशली धाका से मुझे बेढ़ मेरे लिए कुछनों कुछ बंगाले मिठाई, जुरूर बेच देती है। तो आज, मैं जाना चाहूंगा, आप नहीं भी जवाब दे सकते हैं, आज आपका बैंक बैलन्स कितना है। मेरे स्कूल में निकाला था, तो वो भी एक बड़ी लंबी का था है। मेरे स्कूल में, मेरे गाउं में एक देना बैंक का ब्रांच खुला। तो स्कूल के अंदर वो देना बैंक के लोग आए थे। उन्होंने सब बच्चों को गुलड़ मत्ती का गुल्रक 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 दिया। और बच्चों को किशों आपको पैसे लाना है। अर हर मएने बैंक में जमा कितना आपके नाम से पैसा हुका कुछ में तो हम ने भी श्याभि कि वी खुछनुक्न कुछ सब्सक्राइब है आप तो इमारी गुलत में तो कुछा करीगते पता है ने तो यह अपने वाइगा बन करना इसको बुलाएकास से तो साथ 30-32 साल तक वो बना रहा और उनको कहीं पता चला बाद में कि मैं अब पोलिटिक्स में हूँ तो बैंक वाले मेरे पास आए तो ले साथ जोड़ा सिगनेचर कर दीजे आपका एक बच्पन का बैंक एक पड़ा हुआ है उनको बन करना है तो मेरी बैंक एकाउंट से दुनिया यह रही लेकिन जब मैं सीम बना एमेले बना तो फिर जो वेतन मिलता है वाना शुरू हो गया तब बैंक एकाउंट फुल गया मैंने तो कभी वो देखा नहीं है बना स्टाब देखता था जब मैं निकला वहां से तो मैंने अमारे मुझे तो करूपयोग है नहीं तो मैं यह दे देना चाहता हूं तो उन्हों ने कहां भाई ऐसा मत कीजिए मैं करूंगा क्या है तो खेर अफसर लोग मेरी इजयत करते थे तो ज्यादा बाहस ने की चले गए शाम को एक सीनियर अफसर को लेकर गया है मिलने के लिए फिर उ ठीक है आपको ज़रूरत नहीं पड़े लिए आपके पर इतने कॉंट केशी चल रहे हैं गुजरात में वकील भी इतने महंगे होंगे हैं आपको कभी न कोई पैशो की ज़रूरत पड़ेगी अब पद पर तो कब रहो कर कितना रहो गया आप और बाद में मैं कोई नहीं द दिया अच्छा उस में से मेरे अपने जेव से दे दिया और मैंने कहा कि यह जो हमारा सेक्रेटरियट है उसमें जो ड्राइवर है प्यून है उनकी खास करके बच्चिया उनको यह शिक्षा देख्षा के लिए खार्च करना अभी वो फाउंडेशन से बनाये हुआ है गुज्रा सरकार ने और उस मेंसे वो मतद कर भी रहे हैं फिर वहां मुझे सरकार के तरफ से मिलता है पैसो से मिलता है लिकिन कम प्लॉट मिला तो मैंने पार्टी को बढ़े लेलो आप आपको दे दे राचा तो मुझे कुछ यह नहीं तो मेरी वो प्रक्ट्रिया चल देख्थी फिर पटा चला है कि मामला तो कहीं शुपरिम गोड में लटका पड़ा है शायद वो जमीन किसे को दे नहीं सकते है इस परकार का कुछ भाई मुझे पुरा व्यात मालूम नहीं क्योंकि मैं इस तीचों में रूची नहीं लेता लेकिन जब भी ओ क्लियर हो जाएगा तो मैंने वो भी पार्टी को देना तहर किया हूँ है सब सच में गुजराती है न क्योंकि गुजराती जो होते हैं वो पैसों के लिए बहुत सही रहते हैं मैं नहीं मांने था कि आपने प्लॉट दे दिया पैसे दे दिये तो आप क्योंकि मैं आपको अगर आप इजास्द दे तो मैं एक छोटा चुटकुला सुनाना चाहता वीजरों चाहा है मेरा भी Pengρχand का तो भीटा अगा डैडी हूह यहा हूँ को मारी डीगरी गुकृिए नियुक्रे की बीवी का है में भी आयू हूँ आप तीनों यहां हैं तो दुकान पे कौन है तАरे की of इस ही तर चाह ज़ा गय हो तो मेरे दुकान पर कोन ई क्यों मैंने देखा है Gujrati, मेरे बहुत सारे Gujrati दोस्ते, Gujrati जो होते हैं वो अपने पैसों को बहुत सब्सक्राइन से रखते हैं, वो अपने पैसों से दूर नहीं रहते हैं जहुंगे आपको एक चुटकुला सुदा दू यह बहुत बढ़ी है अबार यहां चुटकुला चलता है कि एक बार प्रित्वम पर ट्रेन आई, रेलवे ट्रेन में, तो उपरी बर्थ में कोई पैसेंजर स्वया हुआ था, उसने देगा स्टेशन आया, तो उसने खीड की में आवाड लगए कि बाहर किसी को पूछा कि कौन सा स्टेशन आया, त तो उसना का चाराना दोगे तो जवाब दूगा, तो पले जवाब की जरूर नहीं अम्दाबाद होगा, समझ गया मैं, बिल्कुल तू यह बिल्कुल बात सही है, और एक बता बताता हूँ, यह किसी के आलोचना करने के लिए नहीं है, लेकिन कोई भी आर्थ निकाल सकता ह और यह सत्य गटना में से बना हुआ चुटकुला है, बहुत साल पहले, वैसे मेरी जिनगी ऐसी थी, यह हाप स्लीव का कुर्ता और पैजामा, जूते और थेला, यही सही मैं रेल्वे में भटकता रहता था और डाड़ी रहती थी, तो मैं पूने स्टेशन पे उत्रा पैदल चला जा रहा था, मुझे पोने में आरसेस दफ्तों में जाना था तो मैं पैदल जाना था तो एक आटर इक्ष्या जीरे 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 साथ चलता देया, फिर करीब सौ दो सब मिटर गया होगा और उसने भारा ध्यान गया मैं के यह से चला रहा हूँ, जोली मेरी यह से चला था, मैं अपकी पोटर इसाफ खराब हे, क्या प्रोब्लम ए पका, तो उसने भाष आप नहीं बठऊ गया हूँ? तो झाल आप स्माजवादी हैं तो बहुत अब अब्ले आदबादी हैं तो जो बहुत आप समाजवादी हैं जो लोग है तो इसमाजवादी के। आपसे मैं पूछना चाहता हूं कि अगर आपको कभी एक अला दिन का चिराग बिल जए और जिन कहें कि आपके तीन विशिज है तो वो आपके तीन विशिज क्या हूंगे देखे हैला तिन चिराग मिजे मिल जाए और शत्मीन में उसके पहद ताकत हो गी तो मैं उसे कहूंगा कि तुम जितने भी ये समाज सास्त्री है या जो एजुकेशनलिस्ट हो उनके दिमाग में भर दो कि भावी पीडी को ये अल्लाव दिन चिराग वाली कथा सुनाना बन करें कि ऐसा कोई अल्लाव दिन होता है वार इशा इच्छाय पूरी करता है मैंना का उसको महनत करना शिखाओ मैं कभी एक्सपेक्ट नी कर था आप ये जवाब दो ये लगा है आपको ये तीन विशिस आप सोचोगे क्या है तीन विशिस लेकिन ये एक बहुत ही सही तरीका है आल मैं रिसर्ट नहीं किया है है हमारे हम मूल चिंत ऐसे नहीं है मूल चिंत तो हमारिया परिश्रम का है हमारी यह यह नहीं है कि भी ऐसे कुछ आकर को कोई दे देगा ऐसा नहीं है एक ना एक दिन तो सभी को रिटायर होना होता है आपको भी रिटायर होना पड़ेगा तो आ हम लोगों की एक मिटिंग थी इनर सरकल की अटक जी थे, अडवान जी थे, राजमात आशिंद्या जी थी, शेकंदर बग्ट साथ थे, प्रमुर्भाजंदी थे, और उसमें सबसे छोड़ी आयूगा महराता था, तो बाते चली, उसमस ऐसे एक अभी मिटिंग शिरू हना बा पर चल पड़े, कि भी रेटार्मेंट के बाद क्या करेंगे, तो सबने कुछों के अपना बताया, प्रमुर्भाजन इसको बड़ा लोगों को खुरुद फुरुद दिर के निकालते थे, अच्या, प्रमुर्भ जी की व्यक्तितों की विश्यस्ता थी, उनका जीवन प्रमुर्भ जीवन बड़ा था, अने प्रकार के एक्टिविटी से व अपने आपको जोड़े रखते थे, मुझे पूछा, मैरे लिए प्रमुर्भ जीवन है, क्यों मुझे पुछ नहीं आता है, मैंने कभी इस तारे चीजों मैं सोचा ही नहीं, मैंने तो जब जो जिम्म जिवारी ही मेरी जिन्दगी है, और इसलिए मुझे कलपना ही नहीं होती है, कि मैरे इसमें समय बिताने के कुछ करना पड़ेगा, मुझे आपको एंगेज रखने के कुछ करना पड़ेगा, और इसलिए मैं कभी नहीं मेरे मन में विचारा आया, और नहीं मैं सोचता हूँ और मुझे पक्का लगता है चरी का काण काण और जीवन का पल-पल कीसे ना किसी मेशन में ही कप होगा यह आपने में सोचा हुआ है यह साइद शोचना नहीं है मेरे पाल लक्षे सभाई कुछ मुझे पर काउशल यह नहीं है में जिसन ihanañ है के सबसे वाय्यूबल चीज आप लेके आये थे इस घर के इंदर इस घर केंदर इस अदर इस इन्डेय प्रश कसे सबसे वैल्यूबल चीज आपकी क्या रही थी अगर मैं वैसे पूरी बाच्चित आपने पहले मुझे काना कि मैं तो कोई राजलीति की चरदा करना नहीं चाहता हूं लेकिन कुछ मात्रा में मैं कह सकता हूं कि प्रधानमंत्री बनते समझें कि शायद और प्रधानमंत्रियों को यह बेनिफिट नहीं मिला है जो मुझे मिला है देश में इतने प्रधानमंत्री हो गए इतने प्रधानमंत्रियों को यह बेनिफिट नहीं मिला है जो मुझे मिला है वो यह है कि मैं लंबे अर्षे तक मुख्यमंत्री रहके आया हूं और आपको बारी कियों से जूरना पड़ता है आपको इस्वाने सीधे आते हैं आपको सीधा करना पड़ता है यह तजूर्वा शायद मेरे पहले के किसी प्रधान मुझर को कितना सभवाग्य नहीं उला देव गड़ा साप मुख्यवंतिर रहे थे लेकिन बहुत अलपकाल के लि मैं बहुत लंबा रहा हूं मैं सबता हूं कि इसने मुझे देश की सेवा करने के लिए बहुत बड़ी संबल दिया बहुत बड़ी ताकत दिया यह मैं अपना मान सबता हूं कि महां से में लेकर जाया यह जो देश के काम आ रहा है आप जैसे मैं जानता हूं जैसे मैं आपक पर वोटये के स्टाफ मेंबर से भी बात कर रहा था आप तीन जा छार तेन गिंटे हूं जालने बाले लोग है observer da सरकार में आया हूं, और ही अग्रे कि आग्लर हता है करिए मरे बढ़ाऊं राष्टती उबामा जब मुझे मिले तो वो भी सबसे पहले मेरे से इसी के में उलज गया है। मुझे मोधी जी क्यों आसा करते हैं। हम जोनों अच्छे दोस्त हैं। तू तारी करके बुलाते हैं एक दूसरे को तू ऐसे क्यों करता है। कुझे आज पता नहीं है। यह तेरा नशा है काम का तुम करते रहोगे लेकिन तुम भाद तुम अपना नुक्षान कर रहे। और वो जब ही मिलते हैं। कि तुम मेरी बात मानते हुग ने मनतों को नेंद बढ़ाई गरी बढ़ाई। अब पता नहीं मेरा एक बाड़ी साफ हो गया है। मतला आपको नेंद आती नहीं है साड़े तीन चाल मेंटे के बढ़ाई। नेंद जो है मेरी इतने कम समय मैं तूरी हो जाती है। स्ट्रेस की वेश से तो आप उतनी जाते हो कि अब मुझे काम करते है। इतना इतना नॉर्मली देखा है आपने कोई भी बेक्ते उड़ता है तो हाथ पैरी देरूजर करता है। आँख ऐसे करता है। मेरा कुछ नहीं आँख खुलती है। फ्रिक्शन अब सेकंड मेरा पैल जमीन प्योहता है। बहुत जाता ह। उड़तावे ने विस्तर से भी बाहर होता ह। अब यह हो सतना है वह मेरी जो 18-22 साल के कालखंड में जिस जिन्दगी को मैं जी रहा था। उस में से शायद यह डवलप हुआ है। अब वह मेरा मेरे मेरे शरीर का वहिसा बन गया है। लेकिन मैं जैसे आपने का रिटार्ड होने के बाद क्या करोगे। पहला काम मैं निंद कैसे बढ़ा हूँ इस पर सोचूंगा। कहां बढ़ोगी है। आज आज आपके सारा कागत पढ़े हैं। आज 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 आपको कभी। मैं यह जाना चाहूंगा। वैसे कही लोग जानना चाहेंगे कि नरिंदर मुदी जी को जब जुकाम लगता है तो वो क्या लेते हैं। आप हैरान होंगे। मैं बहुत ही। फिर वही कहूंगा मैं ऐसी कठीन जिनगी जीकर के आया हूँ। तो डॉक्तर क्या होता है यह महगी जवाईयां क्या होती है, फिर शॉफिस्टिकर्टर क्या होता है। आप अरवेधिक भी बहुत इश्वास करते हैं। दूगता थाथा, अरवेधिक भी बजाए कहसी जीनगी है। अब आप पहाड़ चड़ते हैं। पैर तो दरिए है।। कितनी आधी हों। लेकिन बंहिचाई यह लगे पर जाते हैं तो... अब जो अक्यालाएँ इणसा रहा है। कि मानिज वाले को थो पुछ भोले को सब्सक्राढ़ा कोुछ थो तहरपी नहीं करता। अब मैं क्या करता था। मेरे गंदेब हमेशा एक जो असाम का गम्षा होता ना इस गम्षा मेरे पास रहता था ऐसा मैं जैसे उसको इसे पहर पर बात देता था पूरा और बीच में एक छोटी लखडी तोड़ कर गे पैड से लगा जयता था इसको मैं करू करता था तो प्रेसर आता था ऐसा पूरे मैं अपना मसाज खुद ऐसा तरीका रखता था तो ऐसी चीजे में इवोल करता था अपने लिए मैं बहुत साल पहले कैलास यात्रा पर गया था पैदल को टोटल यात्रा करीब थाजन किलोमेटर का था था पैदल गया कुछ और भी लोग थे बड़े लोग भी वहां कभी अब बहुत बड़े बड़े महंगे वो चंब्री बचाने के लिए सब लेकर क्या हुए थे मेरे पाद तो को था मेरे पाद केस्टर ओल था और वो भी रो सिधा वो गहनी से निकाला हुए तो उसकी मैल भी बहुत खराब होती है तो मैं उसी को लगाता था अब ये लोग आ पड़े परिशान देते थे मुझे कुछ नहीं होता था बड़े महें तेज तर्लार रहता था तो मुझे पूसरे लगे आप क्या करते हो तो रगा कुछ नहीं केस्टर ओल लगाता हुए तो रात को हम जब पहाड चड़कर के रातनी मुकाम होता था था ये मेरे पास आज इतल हम फेसे हार इक बूंद के च्टो प्रॉंफ ये जाता था कि जु काम होता है तो मैं गरम पाणी पूर असमीं पीता घर्म पानी तुसमें और श moisturशें पीता या कुछ कूछ रात को दो-ती मुझ डाल देता है। जलन बहुत होती है। लेकिन यह मेरा दिन में क्लीर कर देता है। तो ऐसी जीने क्या अदथ है। मैं कुछ चीजे करता हूँ और पूछना चाहूँगा आपसे। आपसे एक मैंने चीज फॉलो की है जिसको कहते हैं की साथ बारा पांच इन्टू चालीस यानि साथ बज़े मैं ब्रेकफरस्ट कर लेता हूं बारा बज़े मैं अपना लंज खा लेता हूं और पांच बज़े डिनर खा लेता हूं और इन्टू चालीस यानि कि जब भी एक गस्ता खाता हूं उसे चालीस बार चबाना है तो यह मैंने अपने शास्त्रों में पढ़ा है कई लोगों से बात किया तो आप इससे सहमत हैं बिलकुर सही रास्ता आप ने चुना हुआ है हमारे देश में मुलादत यही है यह बेश्टन जो बड़ आया उसने फिर दिरे दिरे इसमें यह बड़ाव किया कि लोग भॉजा कि सान आज बिल मैं किसान आज भी गाओ में निले इस में नले डालेंड़ गांने भी इन डेकूब arrangements withErna कि सूर्यास्ते के पहले खाना खा लेता है और दिन में भी आपने देखा औirkाना कि सुबह एक प्रकार थे वो पिसको आप नास्ता कहते हैं, लेकिन अच्छली उसका वो लंच ज्यास ही होता है, तो काभी मातरा में बड़े-बड़े रोटी जियोल और सब्जी और चत्मी कुछ लेकर के थेज चलाई होता है, दीन में थोड़ा सा लेकर के उसकी पत्नी सर्के आपका एक फैशन स्टेट्मेंट बहुत बढ़िया है, मनलब डाड़ी वाड़ी एक दम सही किया हुआ, और मनलब कभी-कभी मैं देखता हूँ, आप हाफ स्लीव कुर्था पैनते हैं, ज्यादा कलके हाफ स्लीव कुर्था पैरते हैं, तो यह जो पैशन यह जो है, यह जो आपकी जो शेविंग और यह सब, क्या यह मनलब फैशन जो है, यह आपने खुद में किया है, यह आपने किसी को आपने बहुत अच्छा सवाल पूशा, जैसे मैं बहुत अच्छा सवाल पूशा, जैसे मैं बहुत स्टीक हूँ, गुसा करता हूँ, यह जो एक छभी यह आपने बताया, जो लेंगा, और तो मैं देखता था कि एक तो मैं कपड़े खुद धोता था, सीम बना तब तक मैं कपड़े खुद धोया हूँ, कभी मैंने कपड़े, तो फिर मैंने किसी सोचा, कि यह लंबी बाहिं दखता हूँ, तो मुझे इतना ज्यादा दोना जगा जादा लेता है, इसलिए आपने उसको मैंने काड़ दिया था, अब वो बात हो पैशन पर गया जी, इबास हही है कि मैं धंग से रहना, यह मेरी प्रकूरती थी, शायद एक कारण यह भी था, कि गरीबी के कारण, कभी-कभी इन्फेरिटी फिर होती थी, लोगों के मुझ पर, तो उसको उवरकम करने के लिए, शायद साइकोलोजी पढ़ी होगी बच्पन में, ऐसा मुझे रखता है, तो मैं क्या करता था, अब हमारे घर में वो प्रेस करने के लिए कुछ था नहीं, तो मैं यह बरतन का जो लोटा रहता है, उसमें कोईला भर देता था, गर्म कोईला, और उसी से कपड़ों को प्रेस करता था, और पहन के जाता था, लिएक जूते नहीं थे, तो मेरे एक मामा एक दिन आये, गर पे, तो पता नहीं, उनका मन कर गया, तो उन्हों मेरे लिए जूते ला दिये, तो एक कैनवास के सफेज जूते आया नहीं, छोट मैं क्या करता था, क्लासरूम में, सब बच्चे चले जाते थे, मैं रुका रहता था, और टीचर जो ब्लैक बॉर्ट पे लिखता है तो बाद में जो छोटा चॉक स्टिक का टुकड़ा रह जाता है, वो एसे फैंक देता है, तो मैं उसको इखटा करता था, वो चॉक स्टि कई बार आपसे मिला हूँ, आप घड़ी जो है, वो अभी तो आपने सही पहनी है, लेकिन घड़ी आप ज्यादा करके ऐसे पहनते हूँ, गड़ी मैं सही पहनता हूँ, क्योंकि मुझे मिटिंगों में बैठता है ना, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि उसी को पता चले, कि मैं मैं ऐसे गड़ी देख रहा हूँ, उसको इंसल फिर दोता है, तो मैं उसके सम्मान के लिए हमेशा रहता हूँ, ऐसे चोरी छुपे से गड़ी देख लेता हूँ, आप कोई बैठ रहा है बात कर रहा है और गड़ी देखते हैं, तो मतलब कि आप उसको इसको इशारा करें बहुत हो गया जाओ, तो आप ऐसे रखते हो, हाँ, तो ये मेरे मन में ऐसा है कि ये किसे का एक प्रकार के, हीडन भी में है, बहुत मैनुटली आप, लेकिन आप मानते हो, मैंने आपको अबसर्व किया कि आप गड़ी उल्टी पहनते हो, मैं देखा था कही आपने कि आप आप आप से ये जाना चाहूँगा कि ये जो सोचल मीडिया का आज कल तो पूरा जमाना है, और मैंने देखा है कि आप काफी अक्टिव रहते हैं, लेकिन जो आपको लोग प्रशन पूछते हैं या लोग आपसे बात करते हैं, तो आप खुद देखते हो, ट्विटर या इ ट्विटर देखते हूं, और कभी-कभी तो मुझे लगता है, कि वो जो मेरे पर गुस्सा निकालती है, ट्विटर पे, तो उसके एकान आपके परिवारिक जीमन में बड़ी शांती रहती होगी, उनका पूरा गुस्सा मेरे पर निकल जाता होगा, इसलिए आपको बड़ा बड़ा आराब रहते हैं, सुकुन बिलता होगा, तो मैं आपके लिए इस प्रकार से काव आया हूँ, खास करके ट्विकल जी के लिए, और शायद ट्विकल जी को पता नहीं होगा, उनके नाना, चुनी चुनी भाई, उनसे में मिला था, बहुत पहले, और कारण क्या था, यह बड़ीट फिनियए, गुजरात में बहुत बड़ी आकाल पड़ा था, तो हम लोगों को सामाजी काम करते थे, उसमें हम लोगों को यह बटर मिलक के कहंदर चलाते थे, चास मिलेक गर्मी बीडलोगों को बटर मिलको, तो मूल्न सुरीन गरuni में बहुत बड़ी मात्रा में करते थे तो उसे कारकम में मुंबई में एक फ्रजन थे मिठाई के बहुत बड़े वापारी थे नाम तो मैं भूल गया बून को लाई थे और उने डोनेशन भी दिया था और हमने ऐसे चाज के इंदर चालू किये थे बटर मेल के बहुत बड़ी मात्रा में जैसे पानी की मैं परब रहती हैं मेरी उन चाज की परब रहती थी और हर गरीब व्यक्ति वो उस वह से लोसा आंना युह आय थे तो उससमें मेरी उन से मुले था ले काफी बाते हुई परकार है टो आप मतलब खुद भी पढ़ते हो लोको भेलकोल मैं पढ़ता इसे आपने गुसा तो आता नहीं जादा करके लेकिन वह जो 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 मेम आप देखते हो तो आपको कैसा लगता है जैसे देखो मैं कुछ चार पांच मीम लेकर आया हूं यह देखिए यह लिखा है इस टी सेलर कें गिव नेशन यूनिटी एक्वालिटी सेव्टी प्रॉस्प इसमें लिखावा है चट्णी के बिना डोपल है बेकार अब की बार मोदी सरकार यह तो इस यह देख़े हैं ने लिख तो यह यह आद देखहा हूंग है तो यह एक्षन डिरेक्टर है में बीज नरिंदर मोदीजी और अगले दिन आपको इतना इस स कबढ़ा सीजा मोटर मैं उसमें मोधी को कम देखता हूँ, क्रेटिविटी को ज्यादा देखता हूँ तो मुझे उस क्रेटिविटी के प्रती है, यहने मेरा गोर भी विरोध होगा मुझे बड़ा मज़ा था, क्या बड़े सटिक तरीके से का हावश्टी मतलब बहुत अच्छे क्रेटिविटी उनकी है, मतलब क्या सोचते हैं यह लोग और यह जटके में सोचते हैं आपको बता हूँ, आप और मैं भी बात कर रहे हैं यह सबसे बड़ा बेनेफिट मुझे यह है कि मुझे कामन मेन की जो सेंस है, उसकी जो क्रेटिविटी है, उसका अनलीसिस है यह समझने में बड़ा बना क्या होता है यह बनी बनाई लोगों के जो परोसी हुई चीज होती थी फाइश्टार फूर जैसा होता था यह एक पकार से फुटपाथपर का जो चने चबेने वार पकोड़ा होता है बाइजा सोचल मेडिया का मट्रिल होता है फिनिश नहीं होता लेकर उसमें से आपको सच्चा हाथ लग जाती है मैं तो यह वेट कर रहा हूँ जब यह आएगा तो इसके ओपर भी बड़े बीम्स बनेंगे इसके ओपर भी बड़े बीम्स बनेंगे तो आप तो खरते हैं मैं मुझे मेरे लिए पहली बार होगा यह मतलब कुछ लोग होता हैं इंटेंशन करते हैं जानबुछ करके उस समय अपने आपने आपको संतुलित रखने से उसके सारे अरादे फेल हो जाते हैं और वह उसको उसकी नि créd पढ़ देते हैं अगर आप उसको रियक करते हैं reminder reminder तुसको मज़ा आ जाता है। लेकिन देखा है छोड़ दिया। तो उसकी नेंद गड़ा तो मैंने इतनी महनत की। इतना मोदी जी के माल नौचले वाली चीज की। मोदी कोई खोई निरा है तो वो परिशार हो जाता। यहां फिर वो अपना बंद भी कर देता है थोड़े देर बाद यहीं बात सही है। सब आपसे बात करके मुझे बहुत बहुत मज़ा आता है। आपसे मैं दो थीन बार पहले भी मिल चुका हूँ। और आज मुझे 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 मुखा मिला है आपसे वारतलाप करने का आपसे बातशीत करने का बहुत अच्छा लगता है As a human being, not as a prime minister, as a human being, you're a lovely person, you're a person जिसने जिन्दगी में सब कुछ देखा है, जहिला है, पाया है, और खोया भी है और sacrifice आपकी जिन्दगी के, यह मेरा analysis है जो मैं आपसे भी बात करके, यह मेरा analysis है कि आपके जिन्दगी के आपने बहुत sacrifices भी किये हैं So, I'm glad that मुझे यह मुखा मिला है आपसे बातशीत करने का, क्या आप monthly आपकी जो salary में से कुछ आप अपनी माता जी को भेचते हैं अज़ है हमारी माता जी खुद मुझे देती है आज भी अच्छा बहुत जब भी मिले जाओंगा तो सभा रूपिया वह होचा मेरे हाथ में देती है आज हूं और वह उमसे अभी अप्रेख्छाने करते हैं अभी आपशा नहीं करते हैं उनको ज़रूद पे नहीं है दूस मेरे परिवार कुछ लेता नहीं, कुछ रहेता है, मैरे दिहाने जी बात है विलकुल, तो यह एक प्रकार थे, लेकर इसका मटलब यह नहीं कि कोई मा के प्रति लगाव नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन जीवन ही ऐसा बन गहा है, मैंने अपने आप परिवार, पुरा देश को मैं पर लगा रहता हूं, यही काम तॉता रहता हु, मैं यह जानना चाहोंगा कि आप को कि बच्पन्में ऐसा कौन सा खेल था, क्यों आप खेलते थे। में बच्पण में संकी शाखाउं में जाता था। संकी शाखाओं में बड़े अच्छे वेज्ञानी खेल होते हैं बड़े वेज्यानी कि जिसमें टीम स्पिरिट आए जिसमे unterstützen ऑच विशेती हैं यह सब सरकल में बैठते हैं, फिर जो हमारा लीडर होता है वो पूछता है, आपके राइट साइट पर जो बैठा है, उसकी एक कॉलिटी बता हूँ, अब है तो खेल, लेकिन आपको उसके कान ने जाता है, आप दूसरे के गुणों को देखना चाहिए, अब खेलते खेलते ही इसलिए मुझे बच्पन में संग की शाखाओं में, खेलों के द्वारा, टीम स्पिरिट क्या होती है, रिस्पॉंसिबिलिटी शायर करना क्या होता है, यह खेल है संग में, बहु पढ़िया खेल है, परंपरागत खेल है को संग वालों ने ढूंड़े ऐसा मैं नहीं कह रह है, ग्रूप वाले खेल को हमेशा पसंद करता रहा है, क्योंकि वो एक प्रकार से आपके व्यक्तित्व को अलग से डेवलप परते हैं, जो इंडिविजल खेल होता है, वो आपको एक अलग प्रकार कर डेवलपमेंट करता है, वो गरत करता है समय नहीं कह रहा हूं, अलग प्रकार करते हैं, तो जिनकी जीने के लिए गुरूप वाले गेम्स खेलने चाहिए, इंडिविजल कितना ही है, बढ़े चल जाये, लेकिन गुरूप वाले खेलना चाहिए, यह मेरा मत रहता है, अपने कभी गुलिरंडा खेला है? बेलकोल खेलता था, गुलिरंडा खेलत लेकिन जादा तर मैं तैरने ये लिए चला जाता था, बढ़ पानी पसंद था, तो जो भूत क्ञानीं तो उसके कांट वाभावी मेरा स्विमिंग से गया, मैं बोखार घंटों तक स्विमिंग कर लेता था, मेरे शरीर के जो अगर मुलहुत कहें के डवल्पम्न, बॉडडी डवल्पम्न जो कहें वह साइस्विमिंग से हुआ है, वह गाहु वला स्विमिंग में तालाव में नैर हो गई तालाव हो गया वहां के उस ही में मुझे अभी याद है आपका मैंने एक United Nation में पहली जो speech देखी थी आपकी, I think 2014 में दीती है मैं प्रदान मंत्री बना और सितंबर में गया था सब्टेंबर में गये थे तो आपने जब मापने इतने सारे स्पीच दिये हैं तो आपका पहला स्पीच था जो वर्लवाइट पूरी दुनिया तो वह इंव नवस क्या मेरे प्रदान मंतरी निरंदर मोधी जी नवस थे उस दिन मेरा प्रब्लेम ऊवर कॉंफरेंस था है अच्छा उल्टा था उल्टा था और हुआ कि मैंने मन में सोचा था कि मेरा फ्रेमवर्क रहेगा बोलने का जब जहाज में हां से जा रहा था हमारे अपसवरों ने में ब्रिफिंग भी किया था जब मैं अमेरिका पहुंचा तो हमारी फॉरेंड मिस्टर सुष्मा जी उनकी म तो उनको पहले जाना पड़ता है तो पहले गई हुई थे तो पहुंचने के बाद ही मेरा कोई दूसरे दिन कारकम था तो मेरा नेचर है मैं होटल से उतरता हूं कि पहले मीटिंग कर लेता हूं तो प्रिफिंग के लिए सब बैठे थे तो तो सुष्मा जी ने पूछा कि कर लेंगे क्या है तो वो अड़ गई उन्होंने बड़ा आगरन नहीं को बोले साथ ऐसा नहीं कल सब्सक्राइब आच आपसा लोग बोल नहीं पाते दे मुझे किसे नमीजे कहां भी नहीं था तो यहां एक स्टम पर भाशन नहीं करना चे बोले लिखी स्पीश होना चेज आप जगा वैसे ही करता हूं घर काफी दिन हमारी आधा घंदा तक बहस होती रही है लेकिन उना ने बिलकुल पकड़ करका नहीं साथ इसमें आपके नहीं चलेगी आपको मानना पड़ेगा तो मैं आपको क्या करेंगे मैं आपना बता देता हूं मुझे क्या बोलना है तो मतलब पढ़ना यानि की एने पढ़कर के बोलना वह ने कभी आपको देखा नहीं बहुत दिक्कत होती है जी बहुत दिक्कत होती मेरे थाट प्रोसेश इसलिए तो मेरे पहला भाशड जो है है वह पढ़कर के मैं क्या आप हो एने कम पर अचली पढ़ रहा हूं मैं आपने और वह भाशन आज भी मश्रूर है आज भी मश्रूर भाशन नेपाल में पहला भाशन तो एक्स्टेंपो वाला भाशन आपका हमेशा आप मैंने कभी वैसे देखा नहीं आप तो मेरे लिए फिर वो इस प्रकार की जो मीटिंगे होती है उसमें बहुत आवश्यक हो गया ब अब ही नहीं एक पाता हूं लास्ट फिल्म कॉनसी लेकिन मेरे गाउ में एक थीएटर था और मेरा एक दोस्त था दसरत करके उसके पिताजी थीएटर के बाद सिंग चना बेचते थे और हम गाउवाले उनको लक्ष्मा भाई थीएटर वाला बोलते थे बेचते थे तो चन और अगर थीएटर में दर्शक कम है और जगा बची है तो फिर वो थीएटर के बारी बैठते थे तो माली को कह देते जरा इन बच्चों को बिढ़ा दो रहा है तो फिर वो मुफत में हमको थीएटर में जाने का मौका मिल जाता था वो लक्ष्मा बेज़ों सिंग चना बी बाद में जिनगी ऐसी बन गई है तो मौका नहीं मिलता लेकिन शायद एक अभिताब बच्चन जी आये थे जब मैं सीम था उनका बड़ा अग्रफ था एक पाफ फिल्म शाय तो देखने के लिए उनके साथ में चला गया था एक बार अनुपम जी खहर आये थे उन्होंने तो मैं उनके साथ देखने चला गया था तो ऐसा कुछ हुआ है लेकिन वह भी ज्यादा नहीं कर पाया अब आपने एक फिल्म बनाई थी आपको मैंने अलका सा कुछ बताया भी था पहले कि टॉलेट एक प्रेम का था पे फिल्म बनाई थी और मैंने वो मैं खुद देख नहीं पाया लेकिन मैंने लोगों को बहुत कहा कि देखो भाई सामाजिक जिवन पर कैसे फिल्म में चल सकती और बन सकती हैं वो कमर्शल हिसाब से मैंने पूरे बनाया थे बलके गाने वाने वगएरा ये मा पिता सब कुछ उसमें रखा हुआ था और ये ऐसा कैसा होगे जैसे कि आपने जैसे ही आप प्राइम मिनिस्टर बने तो सबसे पहले आपने स्वच्छता के ऊपर बात की तो आपको डर नहीं लगा कि आप पहली बार मौला आप प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं और सबसे पहला मौला देखता पर रखा हुआ है सबस कि हमारे देश में बीमारी गरीबी इन सब की चीजों के साथ हिल्थ बड़ा सबसे बड़ा वीशा है लिकिन प्रिमेंटिव हिल्थ के लिए दो चीजे में देखता है एक स्वच्छता और एक फिटनेश आप अपने शरी को फिट रखे तर बनाईये तो बाकी आर्थिक करके आओ भाद दो मंदिर में जाते हो तो ना करके जाओ सब बहुत सिखाए जाता है सोशल आइजीन के प्रति हम उदासिंद है और भारत जैसा देश दुनिया में अगर इतना बड़ा दुनिया को देने के लिए टूलिजम डेवलप ने हो रहा है एक कारण है गंद की वै जोगों को गरवना चाहिए कि हमारे देश पासे ने इस कारकाव को अपना बना लिया और ये नौ करोग टॉलेट बन जाना दूजाना दूजार चाओदा के पहले थर्टी एट परसंट रूरल सेनिटरेशन था 98 परसंट मतलब देश तयार था और मुझे खुशी है कि करने बालागी देशने चीज को उठाली आप अज प्राम मिनिस्टर आप कभी चिल एकदम अराम करते हैं मतलब कुछ अराम से बैठकी यू बैठें गार्डन में सोच रहे हैं बत ऐसे कुछ नहीं चिल आउट के लिए मेरी एक आदत है मुझे आप करने ही पाता हूं लेकि मेरा बड़ा स्वभाव रहा है एक तो मुझे सुभे पांच बेजे चाई पीने की आदत है बिना शक्र चिनी में लेता नहीं मुझे को प्रॉब्लम नहीं है लेकि आदत नहीं लेता हूं दूसरा मुझे शाम को 6 बजे दिन में किसी के साथ कटसी के लिए बैठ गया थोड के नीचे नहीं हूं सीधा आसमोहन से मेरा संपर खोना चाहिए खूले में बैठा हूं अक्यला बैठा हूं और वहां आराम से चाय चुका हूं यह मुझे बहुत पसंदा और वो जवा कॉन सी यहां यहां भी मैं कर लेता हूं और मेरे आफिस के उसमें भी कर लेता हूं ले शेज़ आपने रिटारियर्मेंट के बाद क्या करोगे तो उस काम को ज्याजा करूंगा पहले में रेगुलर करता था मैं कभी दिवाली नहीं माना पाउट था जी अच्छार पाथ दिन कहीं चड़ा जाता था और पांथ दिन के लिए मेरी जो रिक्वाइर्मेंट रहती थी पानी वगर वो साथ ले लेता था और भी मैं उठा के लेजे को उतना ही और मैं पहले रिसेच करके रखता था कहीं जंगलों में कोई जहां इंसान नहों लेकिन पीने के लिए शुद्ध पानी अवेलेबल हो ऐसी जगह ढूंगता और वहां जाकर मैं रहता था कभी पैड के नीचे क्या को भी खंड हर कोई मिल गया तुसमें पढा रहता था अचा वू समया में तो टीवी बगर तो थे नहीं रेडियो भी मैं साथ नहीं रखता था नाखवार नो कुछ नहीं कागज पेहन भी नहीं किताब भी नहीं कुछ नहीं और पांच दिन मैं ऐसे ही अक्ला रहता था प्रकृति को देखना एक प्रकारद मेरा वो कारकम का नाम था मैं मुझसे मिलने जाता हूं है ओके मैं मुझसे मिलने जाता हूं यासा है मेरा वो मेरी जिन्गी में बहुत बड़ी ताकत देने वाली चीज है तो अब नहीं कर पाता हूं अब नहीं कर पाता हूं आप तेक है, SPG बगेर ऐसा कबर हो गया है, जिन्री ये बालग हो जाती है, लेकिन बहुत सालों तर मनें किया है, और मैं उससे बहुत ताकत परता था, और जो विचार आये आने देता था, किसी विचार को टिकना आये तो टिकना, कुछ लिखता भी नहीं था, ऐसे ही रहता तो यहीं मरा एक तरीका रहता था, आपको मेरे में नहीं है कि आप चाय बेचते थे और मैं जी बेटर था, दोनों के आप और मेरे में ये भी है कि हम दोनों के कोई गॉट फादर नहीं थे, हम अपनी जिन्दगी अपने टर्म्स और कंडिशन्स पे बनाई हैं, यह रहा है जब में चाय बेचता था, बहुत कुछ सिखने को मिला विजया है, बहुत लोगों से मिलने का मुखा मिलता था, हरेके स्वभाव को समदता था, बिनाकरण जो चाय पीने वाला है गुशा करता था, डार देता था, ते इन चीजों को सिखने में बहुत कामाया, लेकि एक हिंदी में बात करता हूं, तो बहुत सर्प्राइज करता हूं, मुझे हमारे सिकंदर वक्त साफ थे, बीजेपी के लीडर, वो मुझे हमेशा का रहे, तो इतने साल तक यहां रहा लेकिन उसको हिंदी बोलना नहीं आता है, ऐसा मुझे, तो उसका कारण ये था, कि मैं स्या प्राइबेता था, तो मेरे गाउं में जो ट्रेने तो बहुत कम आती थे, लेकिन ये जो मालगाड़ी होती है, जो माल ढोती है, वो ज्यादा आती और मुम्बई में, जो भैसों क्या तभेले रहते हैं, उसके जो दूद बेचने वाले लोग है, वो क्या करते हैं, दूद पेचारे गांसवास उसी में भरते थे, उसमें रहते थे और भैसों कोले जाते थे, एक वेक्ति आएगा तो तीन-चार दिन रहना पड़ता था, हम उनको चाही चाही हम चाही देते थे, उनसे बाते करते करते हैं, मैं हिंदी सिख गया, अच्छा, फिर वो क्या करते थे, अपना मुजिक के कुछ चीजे लियाते थे, तो शाम को वो चोपाई आवपाई आपना भाजन करते रहते थे, तो मुझे उसकी कानने नौर्थ के कल्चर से परिचायाया, तो एक प्रकार से चाही ने मुझे ये लेंग्वे सिखा दी, तो आप ये सौंग की बात आई, ये पवन वेक से उड़ने वाले घोड़े, ऐसे जो गीत थे बहुत पुराने, वो बहुत अच्छे लगते थे, आज के कोई गाने में बिंगुना आज तो पता ही नहीं कोई है, आज तो पता ही नहीं कुझे, मुझे आपसे बात करके बात मुझे, देश की जिए, लोगों होता है, तो जो आप पूते हैं, कैसे रिलेक्स होते हो, ये भी बहुत रिलेक्स होने का, इस भी तरीका ही रिलेक्स होने का, इस बहुत रिलीफ रएगा.